संजय जी, आप कह रहे थे बाला साहब के सिपाही हैं आप, बाला साहब ठाकरे ने जो सिखाया उसको फॉलो करते हैं, लेकिन एकनाथ शिंदे बार बार कहते हैं कि आप बाला साहब ठाकरे की जो आइडियोलॉजी थी, हिंदुत्व की विचारधारा थी, उससे पीछे हट गए, इसलिए उनको पार्टी छोड़नी पड़ी।
एकनाथ शिंदे को मालूम है आइडियोलॉजी शिवसेना की? उनको पूछ लीजिए कभी मिले तो, उनको पूछिए। आइडियोलॉजी है ना शिवसेना की, बाला साहब ठाकरे जी की, और हमने कभी हिंदुत्व छोड़ा है? उनको बताए, उनको पूछो, एक उदाहरण दिखाइए कि हमने कब हिंदुत्व छोड़ा है। ये पहले आदमी है एकनाथ शिंदे, रो रो के जाहिर सभा में हमको bjp के साथ नहीं रहना, अलायंस तोड़ दीजिए, नहीं तो मेरा इस्तीफा लीजिए। क्यों बार बार ये आदमी यही बोल रहा था? तो ये आइडियोलॉजी की बात उनके मुंह में शोभा नहीं देती।
वो इसलिए कहते हैं क्योंकि आप उन्हें गद्दार कहते हैं। वो कहते हैं
हाँ, तो गद्दार तो है, गद्दार तो है, गद्दार को गद्दार नहीं कहे तो क्या खुददार कहे?
वो कह रहे हैं हम गद्दार नहीं हैं, हमने गदर किया है, हमने गद्दारी नहीं की, हमने गदर किया है, हमने बगावत की है, विद्रोह किया है।
आ, आ, गदर नहीं, हिम्मत चाहिए। क्रांतिकारी में एक हिम्मत होती है सच का सामना करने की। ये जेल जाने से डर गए, उसका गदर नहीं कहते, उसको बेईमानी कहते हैं।
अब उन्होंने जो एग्जाम्पल दी आपको बताता हूं। उन्होंने कहा कि कैसे बाला साहब ठाकरे की विचारधारा से कॉम्प्रोमाइज हुआ, कैसे हिंदुत्व से समझौता हुआ। मुंबई ब्लास्ट के दोषी आतंकी याकूब मेमन को फांसी की सजा दी गई थी। जो विधायक उस फांसी का विरोध कर रहा था उसको उद्धव ठाकरे की सरकार में मिनिस्टर बना दिया गया।
देखिए, ये बात बात कहने की है। अब जो अफजल गुरु पार्लियामेंट में जो हमला हो गया, उस मामले में उनको फांसी पर, ऐसे बहुत से लोग थे, उसको स्वतंत्र सैनिक कहने वाली महबूबा मुफ्ती bjp के साथ सत्ता में आ गई। उस bjp के साथ शिंदे बैठे हैं, वो चलता है? कौन सी गदर की बात कर रहे हैं? गदर शब्द का अर्थ मालूम है उनको क्या होता है? क्या उनकी आइडियोलॉजी है? मैंने इतना ही कहा कि डर गए और भाग गए, यही उनकी आइडियोलॉजी है।
वो तो बार बार कहते हैं बाला साहब ठाकरे के विचारों को हम आगे बढ़ा रहे हैं।
उनको बाला साहब ठाकरे कभी समझे ही नहीं। अगर उनको बाला साहब समझ में आते तो ये गद्दारी नहीं करते।
देखिए, एक उदाहरण बार बार देते हैं कि बाला साहब ठाकरे कभी नहीं चाहते थे कि कांग्रेस के साथ शिवसेना का समझौता हो, और ये बाला साहब ने पब्लिकली कहा भी कई बार।
उन आपको मालूम होगा शिंदे का तब जन्म भी नहीं हो गया राजनीति में, या अभी अभी क्या खेल, अभी अभी वो मैदान में आए हैं। हाँ, क्या बोलता हुआ है ना, एक नई नई दुल्हन है ये, जब उनकी वो हमारे यहाँ दुल्हन को हलद लगाते हैं, हल्दी लगाते हैं, अब उतर जाएगी, bjp वाले उनकी उतार देंगे। कांग्रेस के बाद अगर कहे कि कांग्रेस क्या पाकिस्तान या किसी अमेरिका से आई हुई पार्टी है, हमारे मतभेद है उनके साथ, लेकिन उनको ये पता नहीं यही बाला साहब ठाकरे है जो इंदिरा गांधी के साथ भी हाथ मिला चुके हैं, इमरजेंसी को सपोर्ट भी किया था हमने, और एक ज़माने में बैरिस्टर अंतुले के साथ भी हमारे रिश्ते रहे और कांग्रेस को समर्थन के लिए हमने कभी विधानसभा के चुनाव में हमारे उम्मीदवार भी नहीं उतारे थे। ये एक इतिहास है, कभी-कभी रिश्ते बिगड़ते हैं, कभी ख़राब हो जाते हैं, कभी ऐसे हो जाते हैं।
लेकिन बाला साहब ये तो कहते थे कि देश को बांटने में कांग्रेस का हाथ है,
है, बाला साहब ने कहा है, लेकिन राजनीतिक परिस्थिति बदल भी जाती है कभी-कभी। बात ये भी है,
इतनी बदली कि आप कह रहे हैं कि भारत जोड़ने में राहुल गांधी का हाथ है।
भारत नहीं जोड़ना चाहिए। अगर कोई एक युवा नेता, चाहे कांग्रेस का हो या चाहे और किसी पार्टी का हो, युवा नेता पूरे देश में 4000 किलोमीटर चलता है और उनके साथ एक कारवां, एक भीड़ चलती है, लोग जाते हैं चलते हैं और राजनीति की बात नहीं कर रहा है, तो मुझे लगता है एक देश में एक अच्छी ऊर्जा उसमें आई है, एक प्रेरणा मिली है और राहुल गांधी को एक नई ताकत भी मिली है।
इतनी ऊर्जा मिली है कि उन्होंने वीर सावरकर को माफी वीर कहा। उन्होंने वीर सावरकर जो शिवसेना के आइडियल हैं,
हमने, हमने तुरंत उसका धिक्कार किया है। नंबर एक, अगर ये एकनाथ शिंदे जी की बात आप कर रहे हो तो हम बार-बार बोल रहे हैं bjp को कि वीर सावरकर को भारत रत्न दीजिए। 10 साल से हमारी मांग है। जब उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री थे तो हमारी सरकार की तरफ से भी गया है वहाँ दिल्ली में, वीर सावरकर हमारे आइडल है और उनको भारत रत्न दीजिए। एकनाथ शिंदे में हिम्मत है ये बोलने की? बोलिए, बोलकर दिखाइए सावरकर जी के बारे में। हम अभी भी बोलते हैं सावरकर हमारे आदर्श है।
लेकिन जिन सावरकर को आप आदर्श मानते हैं, जिनका सम्मान करते हैं, उनके बारे में ये कहने कि उन्होंने अंग्रेजों से माफी मांगी, ऐसे व्यक्ति के साथ आप यात्रा पे चलेंगे, कोई आपत्ति नहीं।
देखिए, आपत्ति की बात है और हमने आप-, हमने आपत्ति दर्ज करने की हिम्मत भी दिखाई है। तो इसलिए तो मैंने बा-, bjp से बार-बार कहा कि सावरकर जी का सम्मान करिए। अगर राहुल गांधी उनको माफीर बोल रहा है तो आप उनको भारत रत्न से सम्मानित करिए, कीजिए।
ये और अमित शाह ने कहा कि आपने विचारधारा से समझौता कर लिया, विरोधी विचारधारा के तलवे चाटना पसंद किया।
<laughs> तो उसका ऊपर मैंने जवाब दिया था, उसके ऊपर बहुत बड़ा बवाल हो गया। तो आप हमारे जो आज के मुख्यमंत्री है वो क्या चाट रहे हैं, ऐसा मैंने कहा था, और किसके तलवे चाट रहे हैं। ये चाटुगिरी की राजनीति इस देश में अगर चल रही है तो उसमें सब, सब लोग शामिल हैं।
देखिए, आप भी तो कम नहीं है ना, आप भी कभी उनको गद्दार कहते हैं, आप।